जाको राखे साइयाँ, मार सके न कोई। या ये कहिए मारने वाला है भगवान, बचाने वाला है भगवान। ये दोहे, ये पंक्तियाँ हर दिन हर रोज पूरी दुनिया में किसी न किसी के ऊपर ऊपर वाला फलीभूत कर रहा है। और एक ऐसी घटना ब्रह्मपुरी तालुका के चिचगांव में घटी। एक 8 वर्षीय मासूम बालिका को तेंदुए ने अपने जबड़े में पकड़ा और ठीक बगल में उसके पिता मौजूद थे। ये सुनकर आपके रोंगटे खड़े हो गए होंगे, मगर ये हकीकत में घटना घटी, किसी फिल्म की कहानी नहीं, ये हकीकत है। इसके पहले सीटीवी न्यूज ने तथा अन्य समाचार माध्यमों से खबर आई थी कि पति के सामने तेंदुआ उसकी अर्धांगिनी का शिकार कर रहा था और अंत में उसकी पत्नी की मौत हो गई। मगर यहाँ की कहानी कुछ और है। जो हमने शुरू में कहा था कि जाको राखे साइयां मार सके न कोई। अब पूरी घटना का ब्यौरा यूं है कि ये बालिका ऐश्वर्या राजेश्वर अलोने अपने पिता राजेश्वर अलोने के साथ भोजन करने के बाद में विद्युत पूर्ति कुछ समय के लिए न होने से उमस भरे वातावरण से निजात पाने के लिए अपने घर के आंगन में खड़ी थी। उसी दरमियान पिता राजेश्वर अलोने को अपनी बच्ची की दर्दनाक चीख सुनाई थी, तो जो पिता ने आंखों से देखा तो उसके होश उड़ गए। बगल में खड़ी उसकी मासूम बच्ची को एक नरभक्षी तेंदू ने अपने जबड़े में जकड़ लिया है और बच्ची चिल्ला रही है। ये देख इंसान अपनों के लिए अपनी जान भी दे देता है, वो हुआ। पिता ने अपनी बच्ची को बचाने के लिए तेंदुए का पिछला पैर जोर से पकड़ लिया और जोर जोर से चिल्लाने लगा। ये सुनकर गांव वाले जमा हुए। तेंदुए ने फिर पिता की लाडली बच्ची को जबड़े में दबाकर जंगल की ओर भागा और उसके बेबस पिता और गांववासी तेंदुए के पीछे भागे और अंत में तेंदुए को लगभग 30 मीटर की दूरी पर बच्ची को बीच में छोड़कर जंगल की ओर अपनी जान बचाने के लिए भागना पड़ा। ऐश्वर्या के पिता और गांववासी की मदद से घायल अवस्था में ब्रह्मपुरी के ग्रामीण रुग्णालय में भर्ती किया गया। बाद में सूचना वन विभाग को दी गई। वन विभाग की टीम अस्पताल में पहुंची और उसी दिन किसी कार्यक्रम के चलते क्षेत्र के विधायक विजय वडेट्टीवार ब्रह्मपुरी में ही रुके थे। ये घटना जानने के बाद वे भी अस्पताल में बालिका के परिजन से मिले, उनसे बातचीत की तथा अपनी ओर से आर्थिक मदद भी की। एवं वन विभाग के लोगों की इस नरभक्षी तेंदुए का बंदोबस्त करें तथा गांव के आसपास जो झाड़ियां हैं जिसमें ऐसे खूंखार जानवर रह सकते हैं, उस झाड़ियों को तुरंत साफ करने के लिए कहा। इस समय वन परिक्षेत्र अधिकारी आशा चौहान नायगमकर मौजूद थे तथा उन्होंने बालिका पर होने वाले उपचार का खर्चा वन विभाग वहन करेगा ऐसा आश्वासन दिया। इस समय जिला परिषद सदस्य राजेश कामड़े, प्रमोद चिमुरकर, पूर्व नगर सेवक विलास विखार, गोवर्धन दोनाटकर तथा गांववासी मौजूद थे। दिल दहलाने वाले आतंक ने गांववासियों की नींद उड़ा दी। लोग सहमे और डरे हुए हैं कि कब कौन सी अनहोनी हो जाए। तो ये थी कहानी जो किसी फिल्म की नहीं, हकीकत है। और ये बाघ, चीता, शेर की हकीकत की फिल्म जिले में चल रही है। सीटीवी न्यूज, हर कदम खबर की ओर के लिए।